Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching physio talk. दोस्तों, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं femur bone को। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने हमारा स्केलेटन चूज़ कर लिया है। अब हम इसमें सेलेक्ट कर लेते हैं हमारी femur bone को। तो आज की वीडियो में हम femur bone को पढ़ेंगे, इसको देखेंगे कि रियल में कैसी दिखती है, इसके क्या-क्या पार्ट्स होते हैं और क्या-क्या इसकी सरफेसेस होती है, और जब हम एनाटॉमी लैब में इस बोन को अपने हाथ में लेते हैं तो ये कैसी दिखती है, तो किस तरीके से इसके पार्ट्स और इसकी सरफेसेस होती है। क्योंकि जब भी वाइवा वो उसमें आपको क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको femur bone आपके हाथ में दी जाती है और आपसे इसके पार्ट्स और इसकी सरफेसेस के बारे में पूछा जाता है। तो आज की वीडियो में आप डिजिटली सीखेंगे कि femur bone कैसी होती है, उसके पार्ट्स क्या-क्या होते हैं, उसकी सरफेसेस क्या-क्या होती है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, स्केलेटन में हमने हमारी femur bone को सेलेक्ट कर लिया है। अब हम इसको आइसोलेट कर लेते हैं। तो दोस्तों, जिस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि हमने हमारी femur bone को आइसोलेट कर लिया है। जब आप एनाटॉमी लैब में जाते हैं या डाइसेक्शन हॉल में जाते हैं और femur bone को जब आप अपने हाथ में लेते हैं तो इस तरीके से आपको femur bone दिखाई जाती है। femur bone आपको इस तरीके से देखने को मिलती है। अब इसके पार्ट्स पढ़ने के लिए, इसकी सरफेसेस पढ़ने के लिए हम इस बोन को थोड़ा सा कलरफुल कर देते हैं ताकि हम इसके जो पार्ट्स हैं और इसकी सरफेसेस हैं वो ईजीली समझ पाएँ। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने हमारी femur bone को कलरफुल बना दिया है ताकि इसके पार्ट्स और सरफेसेस पढ़ने में हमें आसानी हो। तो शुरुआत करते हैं इसकी पार्ट्स की। जो आप ये बीच में ग्रीन पार्ट देख पा रहे हैं, इसको हम बोलते हैं शाफ्ट ऑफ the femur. ये femur की शाफ्ट है, corpus femoris, shaft of the femur. ये जो पर्पलिश कलर का पार्ट आप देख पा रहे हैं, इसको हम बोलते हैं नेक ऑफ the femur. ये जो ब्लू कलर का पार्ट आप देख पा रहे हैं, इसको हम बोलते हैं हेड, कैपुट फीमोरिस। और ये जो डार्क रेड कलर का पार्ट आप देख पा रहे हैं, इसको हम बोलते हैं ग्रेटर ट्रोकेंटर। ग्रेटर ट्रोकेंटर है ये femur का। और ठीक इसके नीचे ये जो छोटा सा पर्पलिश पार्ट आपको नजर आ रहा है, इसको हम बोलते हैं लेसर ट्रोकेंटर। तो जो रेड पार्ट था वो ग्रेटर ट्रोकेंटर और ये पर्पलिश पार्ट जो है ये लेसर ट्रोकेंटर। और इसके हेड पर आपको एक पॉइंट देखने को मिलता है जिसको हम बोलते हैं fovea of head of femur, fovea capitalis femoris. उसके बाद नीचे की ओर ये जो आप येलोइश कलर का पार्ट देख पा रहे हैं, इसको हम बोलते हैं distal end of femur. This is medial condyle, ये जो ब्राउन कलर का पार्ट आपको नज़र आ रहा है, एंड ये ऑरेंज कलर का पार्ट है लेटरल कॉन्डाइल। और ये जो, अ, ब्लूइश कलर का पार्ट आपको नज़र आ रहा है, इसको हम बोलते हैं articular surface of medial femoral condyle. और इसी तरीके से ये वाला सरफेस हुआ articular surface of lateral femoral condyle. और जो बीच में लाइट ब्लू कलर का पार्ट आपको देख पा रहा है, इसको हम बोलते हैं पटेलर सरफेस।
तो दोस्तों ये हुए femur के पार्ट्स। अब हम पढ़ते हैं इसकी सरफेसेस के बारे में। तो दोस्तों femur की सरफेसेस पढ़ने के लिए भी हमने femur को दोबारा से थोड़ा सा कलरफुल लाइंस के अंदर डिवाइड कर दिया है ताकि इसकी सरफेस पढ़ने में हमें आसानी हो। तो ये जो पर्पलिश कलर का पार्ट आप देख पा रहे हैं इसको हम बोलते हैं एंटीरियर सरफेस। ये जो डार्क पर्पलिश एरिया आपको नज़र आ रहा है इसको हम बोलते हैं medial border. This is medial surface, this is pectineal line, this is quadrate tubercle, intertrochanteric line, जो दो ट्रोकेंटर के बीच में लाइन होती है उसको हम बोलते हैं intertrochanteric crest. This is lateral surface, this is lateral epicondyle, और इसको हम बोलते हैं पॉप्लिटियल सरफेस। ये जो ग्रीनिश कलर का पार्ट आप देख पा रहे हैं इसको हम बोलते हैं पॉप्लिटियल सरफेस। और ये हमारी हुई lateral lip of femur, this is lateral border. और जो रेड कलर का पार्ट आप देख पा रहे हैं इसको हम बोलते हैं इंटरट्रोकेंटरिक लाइन। तो इस तरीके से आपको इंटरट्रोकेंटरिक लाइन देखने को मिलती है। इसको हम बोलते हैं इंटरकॉन्डाइलर लाइन। दो कॉन्डाइल्स के बीच में जो लाइन आपको देखने को मिलेगी इसको हम बोलते हैं intercondylar line. This is medial epicondyle और यह है एडक्टर ट्यूबरकल। मीडियल कॉन्डाइल पे आपको बीच में जो एक उभरा हुआ सरफेस देखने को मिलेगा इसको हम बोलते हैं एडक्टर ट्यूबरकल। और ये जो ऑरेंज कलर में आपको पार्ट नज़र आ रहा है इसको हम बोलते हैं groove for the popliteus, sulcus popliteus. ये जो ग्रीनिश कलर की पार्ट आपको नज़र आ रहा है इसको हम बोलते हैं लेटरल सुप्राकॉन्डाइलर लाइन और this is medial supracondylar line. जो मीडियल कॉन्डाइल से ऊपर जाती हुई लाइन आपको दिखेगी उसको हम बोलते हैं मीडियल सुप्राकॉन्डाइलर लाइन, और जो लेटरल कॉन्डाइल से आपको जाती हुई दिखेगी उसको हम बोलते हैं lateral supracondylar line. This is trochanteric fossa. दो ट्रोकेंटर के बीच में एक उभरा हुआ सरफेस आपको जो डिप्रेशन आपको देखने को मिलेगा उसको हम बोलते हैं ट्रोकेंटेरिक फोसा।
तो दोस्तों इस तरीके से ये हमारी femur के सरफेसेस होती हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने हमारी femur bone को पढ़ा, लॉन्गेस्ट बोन होती है हमारी बॉडी की। तो आज की वीडियो में हमने इसकी एनाटॉमी पढ़ी है, इसके पार्ट्स पढ़े हैं, इसकी सरफेसेस पढ़ी है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो अपनी वैल्यूबल फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में देना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें physio talk. Thank you for watching physio talk.